स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GURUKUL ACADEMY में। दोस्तों, हम लोग जो ADEO का एग्ज़ाम होने वाला है उसका जो महत्वपूर्ण विषय ग्रामीण आजीविका मिशन पर, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन पर चर्चा कर रहे थे, उसका फर्स्ट पार्ट पहले ही अपलोड कर दिया गया है। यदि आप नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, उसे जाकर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण पार्ट है दोस्तों, जिसका कंटेंट थोड़ा सा निकालना, मिलना तो मिल जाएगा आपको, निकालना थोड़ा सा दुविधाजनक है कि किसे पढ़ा जाए किसे छोड़ा जाए, ये बच्चों में दुविधा रहती है। तो वो कार्य हमने आपके लिए आसान कर दिया है, आप यहाँ से सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। इसके अलावा इसका सोर्स हमने कहाँ से लिया है, किस अधिनियम की किस बुक का हम लोग प्रयोग कर रहे हैं, ये सारा चीज़ हमारे GURUKUL ACADEMY ऐप के पीडीएफ सेक्शन जो बना हुआ है वहाँ पर आपको मिल जाएगा, आप चाहे तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। आज जो है ये हमारा दूसरा पार्ट है और दूसरा पार्ट में हम लोग दोस्तों आज देखेंगे इसका दिशा निर्देशक सिद्धांत, NRLM का जो मूल्य और NRLM की जो विशेषताएं हैं उन पर विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। अच्छा, ये NRLM राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन जो है वो किन सिद्धांतों पर कार्य करती है, सबसे पहले तो ये जानकारी हमको ले लेनी चाहिए, क्योंकि देखिए इसका उद्देश्य यही है, इसका सिद्धांत उद्देश्य क्या था। जब राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का गठन किया गया तो इनका मुख्य उद्देश्य वही था कि ग्रामीण जनता, जो ग्रामीण लोग हैं, उनकी, उनका जो गरीबी है उनको दूर करना, निर्धनता को दूर करना, उनमें क्षमताओं का, उनके कौशल का विकास करना, उसको रोजगार तथा स्वरोजगार के लिए प्रेरित करना, जिससे कि वो सामान्य जीवन जी सके। यही हमारा मूल उद्देश्य था NRLM का। यही इसके सिद्धांत में भी शामिल है दोस्तों। इ-, इसका जो पहला अगर आप पॉइंट देखेंगे तो आप समझेंगे कि गरीबों में ज-, जो है वो अपनी गरीबी से निकलने के लिए, गरीबी से बाहर निकलने के लिए तीव्र इच्छा होती है, गरीबी से बाहर निकलने की इच्छा होती है, प्रत्येक व्यक्ति में होती है। इससे पहले भी हम लोगों ने बात की थी। तो यही इसका सिद्धांत है। सिद्धांत क्या, किन सिद्धांतों पर कार्य करेगा, तो सिद्धांत तो वही होगा ना कि गरीब जो है वो गरीबी से बाहर निकलना चाह रहे हैं, पहला चीज। दूसरा, उसके लिए क्या उनमें क्षमता होनी चाहिए, तो बिल्कुल उनमें पर्याप्त क्षमता होती है, गरीबों में जो है उससे निकलने की पर्याप्त क्षमता निहित है। तो दिक्कत कहाँ आती है, दिक्कत दूसरा पॉइंट है, दिक्कत दिक्कत कहाँ कि उसकी क्षमताओं का सही तरीके से यूज नहीं हो पाता, सही तरीके से उनकी क्षमताओं का उपयोग नहीं होता, इसलिए वे, और जहां होता है उस वहां पर उसको उचित मूल्य नहीं मिल पाता। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत थी। ठीक है, तो यही सिद्धांत में हमने जो NRLM है उसमें शामिल किया गया है।
देखिए, तीव्र इच्छा होती है, उसमें क्षमता निहित होती है। दूसरा जो पॉइंट है कि क्षमता का सही उपयोग कैसे किया जाए, तो उसके लिए उसका सामाजिक एकजुट होना बहुत आवश्यक है। सामाजिक एकजुट होना और उनको संस्थागत मजबूती प्रदान करना, जिसके लिए हमने देखा है S H G self help group, स्व सहायता समूह का जो है वो गठन किया जाता है। तो उनकी क्षमता के सहयोग, सही उपयोग के लिए दोस्तों उनको क्या होना पड़ेगा, सामाजिक रूप से एकजुट होना पड़ेगा और उनका एक मजबूत संस्था भी बनानी पड़ेगी। और संस्था के रूप में सामाजिक एकजुट हैं, संस्था के रूप में कार्य कर रहे हैं, तो उनका विकास करने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, देखिए एक व्यक्ति एक अलग कार्य कर रहा है जो अकुशल है, है ना, निर्धन परिवार से है, तो उनमें क्षमता का विकास नहीं हो पाएगा। मतलब उसके अंदर कौशल विकास करना है, उसकी क्षमता क्या है ये पहचाननी है, ये तभी हो पाएगा जब एक उसमें समाज के रूप में, देखिए समाज में जब एकजुट होंगे तभी तो जानेंगे कि आपके अंदर क्या क्वालिटी है, मेरे अंदर क्या है, उसके अंदर क्या है, है ना। और इसके अलावा उसकी क्षमता कितनी है, क्या उसमें वो बेहतर कर सकता है, नहीं कर सकता है, इसकी पहचान कब होगी, जब वो एकजुट होगा। और जब इसकी पहचान हो जाएगी कि वो किस क्षेत्र में प्रवीण है, तब उसका संस्था बनाया जाएगा, संस्थागत निर्माण। जैसे दुग्ध सहकारी संघ है, इसमें जो है वो आ, कौन कार्य करेगा, क्या इसकी स्थिति होगी, किसको कार्य में रुचि है वो उधर जाएगा। ठीक है, वैसे ही और कई स्वयं सहायता समूह के माध्यम से और कई संस्थाएं बनती हैं, उनमें जो है वो कार्य कैसे होगा, उसके लिए उनकी क्षमता को पहचानने के लिए सबसे जरूरी चीज है उसको सामाजिक एकजुटता, सामाजिक एकजुट हो तथा मजबूत संस्था महत्वपूर्ण है। ठीक है, मजबूत संस्था उनकी होनी चाहिए। तो ये सिद्धांत पर कार्य करता है, याद रखिएगा। इसके अलावा देखें संवेदनशील सहायता संरचना, ये संवेदनशील सहायता संरचना क्या है, तो ये दोस्तों सामाजिक एकजुटता प्राप्त कर ली, संस्थापन हो गया, ठीक है, संस्था बना ली, लेकिन इसका क्रियान्वयन करने के लिए हमें जो जो समूह बना है, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना है और इसके संबंध में बहुत बड़े-बड़े परिसंघ बने हैं, इनको सही ढंग से व्यवस्थित करने के लिए जो है वो मानव संसाधन की आवश्यकता पड़ती, मतलब व्यक्तियों की आवश्यकता पड़ती है इनको चलाने के लिए। तो ऐसे मानव चाहिए जो इसके लिए पूर्णतः समर्पित हो और उसके लिए इकाइयों का गठन किया गया है। कैसी इकाइयां, जैसे हम देखें तो NRLM के तहत ही NRLM जो है वो सलाहकार समिति, ठीक है, राष्ट्र स्तर पर देखें तो राष्ट्र स्तर पर ये क्या बन जाएगा, राष्ट्र प्रबंधन समिति। राज्य स्तर पर देखें तो राज्य प्रबंधन समिति। तो ये सभी जो समितियां हैं उनके संचालन के लिए समर्पित जो है मानव की आवश्यकता होती है और यही संवेदनशील सहायता जो है इनको सहायता प्रदान करते हैं दोस्तों। समर्पित लोग जो है वो मानव संसाधन, मानव जो है वो क्या करेंगे, उस समितियों में शामिल होकर इन संरचना को पूर्ण करेंगे और ये संरचना जो है NRLM के क्रियान्वयन में उचित सहायता प्रदान करेगी। ये है संवेदनशील सहायता संरचना। इसके बाद बात करें चौथा प्रचार प्रसार। अच्छा, अब इसकी जानकारी, इसको बेहतरीन ढंग से चलाने के लिए NRLM को क्या चाहिए, इसकी जानकारी, इसकी जानकारी होनी चाहिए। तो इसकी जानकारी होनी चाहिए और उस जानकारी का क्या करना पड़ेगा, प्रचार प्रसार करना पड़ेगा। इस जानकारी का प्रचार प्रसार करना पड़ेगा और इसको चलाने के लिए कौशल विकास करना पड़ेगा। ऋण उपयुक्तता संबंधी जानकारी चाहिए रहेगी तथा अन्य आजीविका जो सेवा है, अन्य आजीविका संबंधी सेवा की आवश्यकता होती है। तो इनको सभी को लेकर इन सिद्धांतों के माध्यम से जो है वो NRLM का संचालन किया जाता है। ठीक है, NRLM की जानकारी, उसके प्रक्रिया की जानकारी, उसका प्रचार प्रसार, उसके निर्धन परिवारों का कौशल विकास, ऋण उपयुक्तता संबंधी जानकारी तथा अन्य आजीविका सेवा जो है उनकी जो है वो आवश्यकता होती है। तो ये NRLM का दोस्तों देखेंगे हम, ये प्रमुख सिद्धांत है। ठीक, मेरे ख्याल से ये स्पष्ट रूप से आपका क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं हम NRLM के मूल्यों में। ठीक, तो सभी देखिए, सबसे पहला देखिए, सभी प्रक्रियाओं में निर्धनतम व्यक्तियों को शामिल करना। ठीक है, तो जितने भी जो प्रक्रिया हैं, आजीविका संबंधी प्रक्रिया हैं, उन सभी प्रक्रियाओं में क्या करना दोस्तों, उन सभी प्रक्रियाओं में निर्धनतम व्यक्ति, निर्धनतम व्यक्ति से तात्पर्य है, निर्धनतम व्यक्ति से तात्पर्य है जो गरीबों में भी और गरीब हो, सबसे गरीब स्तर पर। ठीक है, गरीबों में भी और गरीब व्यक्ति, सबसे गरीब व्यक्ति को हम बोलेंगे निर्धनतम व्यक्ति। और इसके लिए जो है वो सभी प्रक्रियाओं में हमको क्या करना पड़ेगा, इनको शामिल करना पड़ेगा, तभी इनका विकास हो पाएगा। केवल गरीब नहीं, गरीबों में भी सबसे गरीबों को प्राथमिकता दी जाएगी। अच्छा, इनकी पारदर्शिता एवं जवाबदेही जो है वो वो भी तय की जाएगी। सभी प्रक्रिया, सभी संस्था जो बनेगी उसमें जवाबदेही और पारदर्शिता सुनिश्चित करना पड़ेगा, तभी आप सही तरीके से इसका कार्यान्वयन कर सकते हैं। NRLM में जितनी भी प्रक्रियाएं हैं इसमें चलेगी, उसमें पारदर्शिता होनी चाहिए, सभी लोगों को समझ आना चाहिए, है ना। और जवाबदेही भी सुनिश्चित करना पड़ेगा कि अगर कुछ होता है तो इसके लिए जवाबदार कौन है। ठीक है, तो उसके माध्यम से हम इसको क्या कर सकते हैं, ये इसका मूल्य है, तभी ये सुनिश्चित रूप से सुचारू रूप से संचालित किया जा सकता है। ठीक, इसके अलावा देखें, इन प्रक्रियाओं के आयोजन, कार्यान्वयन व निगरानी के लिए गरीबों को ही स्वामित्व प्रदान किया जाना चाहिए, ठीक है। इनके आयोजन के लिए, कार्यान्वयन व निगरानी के लिए गरीब, निगरानी में गरीबों का ही स्वामित्व हो और गरीबों की इसमें महत्वपूर्ण भूमिका हो, ठीक है। इन प्रक्रियाओं के आयोजन, कार्यान्वयन और निगरानी में क्या हो, गरीबों का स्वामित्व हो और इनकी ही क्या हो, महत्वपूर्ण भूमिका हो, तब NRLM का जो है वो क्या होगा, मूल्य बचा रहेगा, मतलब उसकी आत्मा बची रहेगी। तो इसे भी ध्यान रखेंगे, ये तीसरा पॉइंट। चौथा देखें, सामुदायिक स्वनिर्भरता। ये जो संस्था बनी है दोस्तों, ये जो समुदाय है उस वो अपने आप पर निर्भर हो और यही इसका मूल उद्देश्य है। बाहरी निर्भरता खत्म की जाए, बाहर जो संस्था है उन पर निर्भरता खत्म हो, ये अपने आप पर ही निर्भर हो, ये सामुदायिक निर्भरता है। जानते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप अपने ही जो है वो संस्था के माध्यम से उत्पादन करता है, विपणन करता है और बहुत सारी चीजें जो है वो करती है और वो अपने ऊपर ही निर्भर रहती है। तो इस समुदाय का क्या हो, स्वनिर्भर हो, ये भी इस योजना का NRLM कार्यक्रम का क्या है दोस्तों, मूल्य है। ठीक, तो हमने दो चीजें अभी बहुत अच्छे से देख ली, एक देखा है दिशा निर्देशक सिद्धांत और दूसरा देखा है मूल्य। अब बात करेंगे NRLM की मुख्य विशेषताएं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार प्रश्न पूछा गया है, तो इस इन प्रश्नों को, इन पॉइंट्स को, एक एक चीज को आपको बहुत ढंग से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ये अंतर के तौर पर भी पूछ दिया जाता है दोस्तों। ठीक है, दो योजनाओं के अंतर के तौर पर भी ये पूछ दिया जाता है। ठीक, तो देखिए सबसे पहले बात करें सामाजिक समावेशन और सर्वमान्य सामाजिक एकजुटता। देखिए ये सभी शब्द एक दूसरे से मिलते हुए रहेंगे। दिशा निर्देशक सिद्धांत भी वही कहता है, NRLM मूल्य भी वही कहता है और विशेषता भी वही है। NRLM की जब बन चुकी है तब उसकी विशेषताएं क्या है, वही है, सामाजिक समावेशन हो और सर्वमान्य सामाजिक एकजुटता हो। ठीक है, देखिए इसके अंतर्गत यह सुनिश्चित किया जाता है, सामाजिक समावेशन मतलब सब समाज के सभी लोगों का इसमें समावेश समावेश होना चाहिए। ठीक है, NRLM में इसके अंतर्गत यह सुनिश्चित किया जाता है कि उस प्रत्येक निर्धन परिवार से कम से कम एक सदस्य जो है वो इसमें शामिल हो। किसमें? स्व सहायता समूह, सेल्फ हेल्प ग्रुप में क्या होनी चाहिए, शामिल होने चाहिए। और अधिमानता, वो अधिमानता मतलब महिला हो तो ज्यादा अच्छा है। अधिमानता मतलब अधिकता, अधिक रूप से समझ लो वो क्या होनी चाहिए, महिला होनी चाहिए। प्रत्येक निर्धन परिवार से कम से कम एक सदस्य जो है वो इसमें शामिल हो और वो जो शामिल सदस्य है वो क्या हो, महिला हो अधिकतर। ठीक है, इसमें भी क्राइटेरिया आप देखिएगा, इसमें जो महिला सदस्य शामिल है या जो सदस्य सेल्फ हेल्प ग्रुप में शामिल है वो भी क्या अनुसूचित जातियों को उसमें प्राथमिकता दी जाएगी, अनुसूचित जनजातियों का हो तब प्राथमिकता दी जाएगा। अब अधिक उपेक्षित वर्ग है, एक ऐसा वर्ग है जो समाज की उपेक्षा का शिकार है, जिसका जो है वो ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, जो समाज के साथ आगे नहीं चल पा रहा है, उपेक्षित वर्ग है या उपेक्षित जनजातीय समूह है। क्या है? उपेक्षित जनजातीय समूह है, उसको प्राथमिकता दी जाएगी। या कोई एकल महिला है, है ना, जिसका पति खत्म हो गया है, जो विधवा है, इस प्रकार की कोई एकल महिला है, या कोई विकलांग है, या भूमिहीन है, जिसके पास भूमि ही नहीं है, या पलायन किया हुआ श्रमिक है, इनको क्या है दोस्तों, प्राथमिकता दी जाती है। ठीक है, किसके? NRLM के माध्यम से प्राथमिकता दी जाएगी सेल्फ हेल्प ग्रुप में। प्राथमिकता निर्धारित करेगा कौन? तो ये निर्धारित करती है दोस्तों ग्राम सभा। प्राथमिकता निर्धारित कौन करेगा? ग्राम सभा करेगा। आगे हम देखेंगे ग्राम सभा की भी भूमिका इसमें रहती है, ग्राम पंचायतों की भी भूमिका रहती है। तो इनको क्या दिया जाएगा? प्राथमिकता दिया जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। प्रत्येक निर्धन परिवार से कम से कम एक सदस्य हो, जो अधिकतर अधिमानतः सब क्या होनी चाहिए? महिला होनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि महिला ही हो, लेकिन अधिकतर क्या होनी चाहिए? महिला ही होनी चाहिए। ठीक है, जिसमें अनुसूचित जातियों को, अनुसूचित जनजातियों को प्राथमिकता दिया जाएगा। अधिक उपेक्षित वर्ग के लोग हैं उनको दिया जाएगा, या उपेक्षित जनजातीय समूह है उनको प्राथमिकता दिया जाएगा, या उस परिवार की कोई एकल महिला है, या कोई विकलांग है, भूमिहीन है, या पलायन श्रमिकों को इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। अब प्राथमिकता दी देकर इसमें क्या बना दिया गया? सेल्फ हेल्प ग्रुप प्राथमिकता दिया गया। इसके अलावा महिला व पुरुष दोनों को किसान संघों, दुग्ध उत्पादक सहकारिताओं, बुनकर परिसंघों आदि के रूप में संगठित किया जाएगा। ये जो पुरुष और किसान हैं, इनको किस रूप में दोस्तों? महिला व पुरुषों दोनों को किसान संघों, दुग्ध उत्पादक सहकारिताओं, बुनकर परिवारों आदि ऐसे और संघों के रूप में क्या किया जाएगा? संगठित किया जाएगा। संगठित करके क्या होगा? संगठित करके इनकी आजीविका सुनिश्चित की जाएगी, इनकी आजीविका पर ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, संगठित करेंगे इस संघों में तो इनके आजीविका पर जो है वो ध्यान दिया जा सकेगा, आजीविका उपलब्ध कराई जा सकेगी। ठीक है, तो यही है दोस्तों सामाजिक समावेशन और सर्वमान सामाजिक एकजुटता। परंतु इसमें क्राइटेरिया आप ध्यान रखेंगे, जो बीपीएल परिवार हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है, तो ये जो बीपीएल गरीबी रेखा से नीचे जो पर, जीवन यापन कर रहे परिवार हैं उनके 100 प्रतिशत जो है वो वही सदस्य होंगे। जो इसमें सदस्य होंगे वो 100 प्रतिशत क्या होंगे? बीपीएल परिवारों के सदस्य होंगे। परंतु उन 100 प्रतिशत में जो 50 प्रतिशत लाभार्थी है वो एसटी या एससी वर्ग से होगा। ठीक है, ये जो एसएसजी ग्रुप बन रहा है और अन्य जो परिसंघ बन रहे हैं इनमें जो है वो कौन होंगे? तो 100 परसेंट तो बीपीएल परिवार के सदस्य होंगे। दूसरा क्या बोला जा रहा है? दूसरा ये बोला जा रहा है कि इनमें 50 प्रतिशत जो लाभार्थी हैं, इन 100 प्रतिशत में 50 प्रतिशत लाभार्थी एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब्स अनुसूचित जनजाति और एससी शेड्यूल्ड कास्ट अनुसूचित जाति वर्ग के लोग होंगे और उसमें भी 15 प्रतिशत अल्पसंख्यकों को शामिल किया गया है। ये 50 में नहीं, इस 100 में 15 प्रतिशत क्या होंगे? अल्पसंख्यक होंगे। और तीन प्रतिशत जो है, ये तीन प्रतिशत, इस सौ में तीन प्रतिशत जो है बीपीएल परिवारों में विकलांग सदस्य जो है वो शामिल होंगे। तो इस प्रकार से इसकी संरचना रहेगी, ठीक है। तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। ये पहली विशेषता थी NRLM की, ठीक, मेरे ख्याल से आपको स्पष्ट है। दूसरा देखें, गरीबों के संस्थापन को प्रोत्साहित करना। जाहिर सी बात है दोस्तों, गरीबों का जो संस्था बनाया जाएगा उनको प्रोत्साहित करना। तो यहाँ पर गरीबों के विचार पर ध्यान देने, उन्हें संसाधन उपलब्ध कराने तथा बाहरी एजेंसियों पर निर्भरता कम करने के लिए एसएचजी और इसके जैसे और जो बाहरी परिसंघ हैं, एसएसजी की जो ग्राम स्तर की इकाई है, इससे ऊपर की जो इससे उच्च स्तरीय जो इकाई है, उसको सुदृढ़ता प्रदान करना पड़ेगा। सुदृढ़ रूप से, सशक्त रूप से इन संस्थाओं का जो है वो निर्माण करना पड़ेगा, इनको प्रोत्साहित करना पड़ेगा ताकि ये जो है वो क्या कर सकें, बाहरी एजेंसी जो है उस पर निर्भरता कम हो, ये स्वयं में ही जो है वो अपने कार्य कर सकें, अपने कार्यों का निर्णय ले सकें, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो गरीबों के संस्था जो बनेगी उसको प्रोत्साहित करना जाहिर सी बात है। NRLM का निर्माण ही इसीलिए किया गया है कि ये संस्थागत जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है और जो इसके अंतर्गत बनी संस्था है उसको प्रोत्साहित किया जा सके। तो सीधी सी बात है, इसका संस्थापन प्रोत्साहन करना जो है वो यही क्या होगी, इसकी मुख्य विशेषता होगी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखें, प्रशिक्षण क्षमता निर्माण तथा कौशल विकास।
ठीक है, इसके अंतर्गत NRLM के अंतर्गत दोस्तों निर्धन जो सदस्य हैं, निर्धन परिवारों के जो सदस्य हैं, उनका जो है उचित प्रशिक्षण करवाना, उनका जो है वो कौशल विकास करना इनका मुख्य उद्देश्य है और उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा, उसका कौशल विकास किया जाएगा। किसमें? संस्थानों का प्रबंधन, जो संस्था बनेगी उसके प्रबंधन में, बाजार से संबद्धता में, आजीविका के प्रबंधन में, ऋण संबंधी जो प्रोसेस है उसमें, इनमें क्या किया जाएगा, इसका जो है वो क्षमता निर्माण किया जाएगा, क्षमता विकसित की जाएगी ताकि ये लोग ये कार्य कर सकें। इसका कौशल निर्माण या कौशल क्षमता जो है वो विकसित किया जाएगा, इसके कौशल का विकास किया जाएगा ताकि ये जो ग्रुप है वो अपना कार्य सही तरीके से कर पाए। ये इनकी विशेषता में शामिल है। उनको प्रशिक्षित करना, उनके क्षमताओं का विकास करना, उनके कौशल का विकास करना, इसका जो है वो मुख्य उद्देश्य है। जैसे कि इसमें दिया हुआ है, संस्थानों के प्रबंधन में किसी को दक्ष बनाया जाए तो वो पूरी संस्थाओं को क्या कर सकेगा, हैंडल कर सकेगा। बाजार से संबद्धता, बाजार में बहुत सारी चीजें होती हैं, विपणन संबंधी, लेन देन, आयात निर्यात संबंधी, तो उसमें किसी को जो है वो प्रशिक्षित किया जाए ताकि उसका कार्य किया जा सके। उसी प्रकार से आजीविका का प्रबंधन करना, कई सारे जो छोटे-छोटे कार्य हैं उनको कहाँ से वो लाए, कैसे करें, इस सारी चीज़ों का जो है वो क्या किया जाएगा, इसमें प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिसके अंदर जो क्षमता है उस क्षमता को विकसित किया जाएगा, कुशलता है तो उस कुशलता का विकास किया जाएगा। यही इसकी जो है वो महत्वपूर्ण विशेषताओं में शामिल है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखें परिक्रामी निधि तथा पूंजीगत सब्सिडी। देखिए इसको दोस्तों अलग से हम लोग पढ़ेंगे ये निधि वाली चीजों को, तो आप इसको थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी रखिएगा। परिक्रामी निधि तथा पूंजीगत सब्सिडी जो ये ग्रुप है, ये एसएसजी जो ग्रुप है, इसके तहत जो है वो ये ग्रुप बने हुए हैं, उसको NRLM के तहत जो है वो परिक्रामी निधि तथा पूंजीगत सब्सिडी उपलब्ध कराई जाती है। इसका भी क्राइटेरिया है, मैंने कहा इसके लिए हम डिटेल में इसको चर्चा करेंगे। तो इनको पूंजीगत सब्सिडी उपलब्ध कराई जाती है और इसके माध्यम से ये जो समूह है ये मित व्ययता, मतलब जो सब्सिडी मिली, पैसा सब्सिडी से पैसा मिला होगा, ठीक है, या कुछ जो इन लोगों ने लोन लिया उस पर इनको सब्सिडी मिली, उसमें क्या होगा, उसमें इसको ये जो सदस्य हैं उसको मित व्ययता मतलब कितना खर्च किया जाए और कितना विकास कार्यों में लगाया जाए, उसका उचित प्रबंध कैसे किया जाए, इसकी क्षमता विकसित होगी। इसके अलावा जो उपभोग की आवश्यकताओं की पूर्ति है, जो समूह के उपभोग की आवश्यकता है, उस आवश्यकता की पूर्ति के लिए दोस्तों धन एकत्रित करने का भी जज्बा इनमें पैदा होगा। धन एकत्रित करके भी रखेंगे। आप जानते ही हैं उसके समूह के ग्रुप थोड़े-थोड़े पैसे जो है वो जमा करते हैं और उसके हिसाब से फिर उसको क्या करते हैं, आगे अपने कार्य के विकास के लिए लगाते हैं, जो भी जिस चीज़ के लिए भी वो ग्रुप कार्य कर रही है, ठीक है। तो ये सब्सिडी प्रदान की जाती है, परिक्रामी निधि तथा पूंजीगत सब्सिडी प्रदान की जाती है। इसको भी ध्यान रखेंगे, इसकी मेन विशेषता में से एक है। इसके बाद बात करें सार्वभौम वित्तीय समावेशन। देखिए दोस्तों, ये संस्था जो बनी है, इन संस्थाओं को जो ऋण मिलेगा वो तो बैंक के ही माध्यम से मिलेगा, तो इसको बैंकिंग सुविधाओं से क्या करना, लेस करना, इनको बैंकिंग सुविधा प्रदान करना, इन जो NRLM के तहत इनको निर्धन जो परिवारों के सदस्य का जो ग्रुप बना है उनको बैंकिंग सहायता प्रदान करना, उनको वित्तीय समावेशन, उनको वित्तीय कितना दिया जाना चाहिए, कितना लिया जाना चाहिए, क्या स्थिति है उन पर जो है वो वित्तीय समावेशन सार्वभौम सभी लोगों को मिलाकर जो है वो क्या किया जाता है, वित्तीय समावेश किया जाता है। वित्तीय समावेश से तात्पर्य है दोस्तों उनको वित्त प्रदान करना, उन पर क्या सब्सिडी दी जाएगी, उनका कैसे संचालन होगा, उनको बैंक से दोस्तों क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी आदि आदि चीज़ों का जो है वो जानकारी रखी जाएगी, विशेषता जो है वो प्रदान की जाएगी। इसके अलावा वित्त प्रदान करते समय उनकी मांग पर, उनकी आपूर्ति पर भी ध्यान दिया जाएगा कि उनका मांग कितना है और आपूर्ति सही ढंग से हो रही है कि नहीं हो रही है, कितनी हो रही है, इस पर भी ध्यान दिया जाएगा। तो जाहिर सी बात है कोई भी संस्था चलाने के लिए हमको वित्त की आवश्यकता तो होती ही है। ठीक, नेक्स्ट बात करें हम आजीविका। देखिए हम देखते हैं दोस्तों गांव में जो लोग रहते हैं उनका जो आजीविका मुख्य तौर पर मजदूरी होता है, कृषि मजदूरी होता है, कृषि कार्य है, मत्स्य पालन है आदि आदि जो चीज़ हैं, वन के क्षेत्रों में रहने वाले वन उत्पाद पालते हैं, पशु पालन करने वाले, इन पर जो है वो क्या होते हैं, ये निर्भर होते हैं। तो NRLM के माध्यम से दोस्तों ऐसे गांव के लोगों को जो है वो क्या किया जाएगा, स्थायी आजीविका प्रदान करने के उद्देश्य से कार्य किया जाएगा। ठीक है, इनकी आजीविका को क्या किया जा सके, स्थायित्व तो मिल सके, ताकि इसको भटकना ना पड़, पड़े। और इस आजीविका में दोस्तों क्या किया जाए, वृद्धि और विविधता, कई प्रकार के जो कार्य हैं इनको प्रदान किया जाए, इनकी आजीविका को स्थायित्व प्रदान किया जाए, ये भी इसकी मुख्य विशेषताओं में शामिल है। देखिए दोस्तों, इसमें जो लिखी हुई भाषा है, अगर उस भाषा में मैं आपसे बात करूंगा तो आपको जो है वो समझने में परेशानी हो गया। इसको सरल माध्यम में समझाया जा रहा है ताकि ये चीज़ें जो है वो आपको अच्छे से याद रहे। ठीक है, तो आज जो है वो हम लोगों ने अभी छः क्या देखें, इनकी विशेषताएं देखें। इसको एक बार आप नोट डाउन कर लीजिए। और भी बहुत सारी विशेषताएं हैं तो एक एक करके हम सभी विशेषताओं को चर्चा में लेते हैं। ठीक है, तो इसको एक बार आप लोग नोट डाउन कर लीजिए।
चलिए <clears throat> अब देखते हैं इसकी अगली जो विशेषता है, ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान। <clears throat> ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान, इसको शॉर्ट में बोलते हैं R S E T I, R S E T I. तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक। NRLM के तहत दोस्तों सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को, ठीक है, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को देश के सभी जिलों में, देश के सभी जिलों में ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, ठीक है, किया जाएगा। किसके लिए? सार्वजनिक क्षेत्र को, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को देश के सभी जिलों में ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने के लिए जो है वो प्रोत्साहित किया जाएगा, जिससे गांवों में जो बेरोजगार युवक हैं उनको स्वरोजगार उपलब्ध कराकर उद्यमी बनाया जा सके। इसके लिए क्या किया जाएगा? सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा देश के सभी जिलों में एक प्रशिक्षण संस्थान, ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा इसे। नेक्स्ट देखिए नवीनीकरण। देखिए दोस्तों NRLM की एक और अवधारणा ये है कि नवीनीकरण के माध्यम से निर्धनता को कम किया जा सकता है, गरीबी को, गरीबी कम करने में बहुत तेजी से, तीव्रता के साथ गरीबी जो है वो कम किया जा सकता है। इसी के तहत दोस्तों इसने जो NRLM के द्वारा केंद्रीय आवंटन का जो पाँच प्रतिशत हिस्सा है जो वो नवीनीकरण के लिए रखा गया है, नवीनीकरण के लिए नियत किया गया है। नवीनीकरण में दोस्तों जो नवीन योजनाएँ हैं उन पर ज्यादा फोकस किया जाएगा। नवीन जो योजना, नवीन जो ऐसे नवीन कार्यक्रम जिससे क्या किया जा सकती है, निर्धनता को अधिक से अधिक कम किया जा सकती है और गरीबों को रोजगार उपलब्ध कराया जा सके, गरीबी दूर की जा सके, ऐसे नवीन योजनाओं को जो है वो शामिल किया जाएगा। इन नवीन प्रक्रियाओं इन नवीन प्रक्रियाओं को लागू करने के लिए लागू करने के लिए ज़्यादा प्रयास किया जाएगा, ठीक है। ऐसे नवीन प्रक्रियाओं को लागू करने का ज़्यादा प्रयास किया जाएगा जिसमें निर्धनता को कम किया जा सके, गरीबी दूर की जा सके, ठीक है। तो ये इसकी एक अवधारणा है, इसको याद रखिएगा, विशेषता में शामिल है। नेक्स्ट देखिए तालमेल। <clears throat> तालमेल बहुत जरूरी है दोस्तों, हर जगह जरूरी है, आपके पढ़ाई में जरूरी है, आपके जीवन में जरूरी है, वैसे यहाँ भी जरूरी है। यहाँ इसलिए जरूरी है क्योंकि इसमें देखिए NRLM के तहत ग्रामीण विकास मंत्रालय के कार्यक्रम संचालित होते हैं, तो क्या वही संचालित होते हैं? नहीं, इसके अलावा केंद्रीय मंत्रिमंडल के तथा राज्य सरकारों के जो कार्यक्रम है वे भी संचालित हो रहे हैं, तो उनके मध्य क्या होना चाहिए? तालमेल होना अधिक आवश्यक है, ठीक है।
इसको समझिएगा, NRLM के तहत ग्रामीण मंत्रा ग्रामीण विकास मंत्रालय के कार्यक्रम तथा केंद्रीय मंत्रिमंडलों और राज्य सरकारों के कार्मिकों के मध्य तालमेल स्थापित किया जाएगा। ठीक है, तालमेल स्थापित किया जाएगा, उसको ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, क्योंकि अगर तालमेल नहीं होगा दोनों कार्यक्रमों के मध्य तो दोनों में विवाद उत्पन्न होगा और गरीबी हटाना, गरीबों के विकास के लिए जो कार्यक्रम निर्धारित किए गए हैं वो सही ढंग से नहीं चल पाएंगे, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है आपका पीआरआई के साथ संबंध, पंचायती राज इंस्टीट्यूट, पंचायती राज संस्था है एक्चुअल में, पंचायती राज संस्थाओं के साथ संपर्क। ठीक है, इसमें देखिए दोस्तों, पंचायतों और गरीबों की संस्थाओं के बीच लाभकारी कार्य, लाभदायी कार्यकारी संबंध बनाना है। किसके किसके बीच? पंचायतों और गरीबों के लिए जो संस्थाएं गठित हो रही है, जैसे एसएसजी वगैरह है और भी कई संस्थाएं हैं, उनके बीच क्या किया जाएगा? लाभदायी कार्यकारी संबंध स्थापित किया जाएगा, क्योंकि पंचायती राज संस्थाओं के माध्यम से ही जो है वो गांव में कार्य संचालित होते हैं, आपको पता है। इसके तहत दोस्तों ये पंचायती राज करती क्या है, तो पंचायती राज बीपीएल परिवारों का निर्धारण करने का काम करती है पंचायती राज व्यवस्था। वहां पर दोस्तों बीपीएल कार्ड, जो बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा के नीचे जो व्यक्ति आते हैं, उनमें और सबसे निर्धन व्यक्ति तथा सबसे दुर्बल व्यक्ति का चुनाव किया जाता है। इसके एसएसजी में चुनाव किया जाता है और एसएसजी सेल्फ हेल्प ग्रुप परिसंघ परिसंघों में उनको सम्मिलित किया जाता है। इसके अलावा जो पंचायती राज व्यवस्था है, पंचायती राज जो संस्थान है, वो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो दिया गया है, सेल्फ हेल्प ग्रुप और उसके परिसंघों को कार्य के लिए सुविधाजनक वातावरण प्रदान करता है। इसके अलावा जो है दोस्तों उनके कार्य करने के लिए स्थान भी प्रोवाइड करवाता है पंचायती राज व्यवस्था। तो पंचायती राज व्यवस्था के साथ संपर्क बनाना जो है वो इसकी विशेषता में शामिल है NRLM की। ठीक, तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा, सभी चीजें आप नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा देखिए तकनीकी सहायता, ठीक है, तो पंचायती राज संस्था, अच्छा ये हो गया। NRLM में जो है दोस्तों राज्य और सभी साझीदार साझीदारों की, ठीक है, संस्थागत क्षमताएं सृजित करने और सुदृढ़ करने के लिए, ठीक है, देखिए NRLM जो है वो अपना कार्य सुचारू ढंग से चला सके, सही तरीके से उसका कार्यान्वयन कर सके, इसके लिए NRLM में राज्य और सभी उसके साझेदार जितने भी संस्थागत संस्था हैं उन्हें संस्थागत समझाएं क्षमताएं सृजित करने के लिए तथा उनको सुदृढ़ बनाने के लिए तकनीकी सहायता मुहैया कराएगा। ठीक है, तकनीकी सहायता मुहैया कराएगा। क्यों? क्योंकि NRLM के तहत सारे कार्य जो है वो सही तरीके से हो और जो है वो दीर्घकालीन उससे लाभ प्राप्त किया जा सके, इसके लिए राज्य और सभी जो है वो संस्थागत संस्थाएं, साझेदार संस्थागत संस्थाएं हैं, उनको तकनीकी सहायता, उनकी क्षमता बढ़ाने के लिए उपलब्ध कराएगा, उनको सुदृढ़ता बढ़ाने के लिए उपलब्ध करवाया जाएगा, मुहैया करवाया जाएगा। ठीक है, तो ये भी इसकी एक विशेषता है। इसके बाद देखें वित्त पोषण, तो ये देखें दोस्तों NRLM एक केंद्रीय पोषित योजना है, केंद्रीय पोषित योजना है, ठीक है, ये केंद्रीय योजना है। अब इस केंद्रीय पोषित योजना में दोस्तों जो वित्त पोषण है, किसी भी कार्यक्रम का जो वित्त पोषण है उसमें जो केंद्र और राज्य का वित्त लगेगा, कितना कितना भाग इसमें आता है, ठीक है। तो ये एक्चुअल में NRLM तो है केंद्र पोषित योजना, परंतु सभी कार्यक्रमों में केंद्र और राज्यों के बीच जो है वित्तीय पोषण जो है वो पचहत्तर दशमलव पचहत्तर अनुपात पच्चीस में आवंटित होता है, पचहत्तर अनुपात पच्चीस में, ठीक है। मतलब इसमें यदि सौ रुपया खर्च आ रहा है, इसके तहत NRLM के तहत किसी कार्यक्रम में सौ रुपए का खर्च आ रहा है तो पचहत्तर रुपए केंद्र सरकार उपलब्ध कराएगी और पच्चीस रुपए राज्य सरकार उपलब्ध कराएगी, समझिएगा, ठीक है। NRLM है तो केंद्रीय पोषित योजना, परंतु किसी भी कार्यक्रम का वित्त पोषण जो है वो केंद्र और राज्य दोनों में बंटता है। और किस आधार पर बटेगा, तो जो दोस्तों यहाँ केंद्र का पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा होगा और राज्यों में पच्चीस, ठीक है। मतलब मैंने बताया कि यदि सौ रुपए किसी कार्यक्रम में खर्च आने हैं तो पचहत्तर रुपए जो है वो केंद्र सरकार लगाएगी, पच्चीस रुपए जो है वो राज्य सरकार लगाएगी। लेकिन इसमें भी याद रखिएगा ये सामान्य क्षेत्रों के लिए है। सिक्किम सहित पूर्वोत्तर जो राज्य हैं, पूर्वोत्तर राज्य अरुणाचल प्रदेश, पूर्वोत्तर राज्य असम, नागालैंड, मणिपुर, इनके लिए जो है दोस्तों अलग है। इनके लिए केंद्र और राज्य का जो संबंध रहेगा, जो वित्त पोषण कार्यक्रम में जो वित्त पोषण किया जाएगा उसमें नब्बे अनुपात दस का अनुपात रहेगा, मतलब सौ रुपया। यहाँ पर सिक्किम और पूर्वोत्तर राज्य में याद रखेंगे यदि किसी कार्यक्रम का संचालन किया जा रहा है और सौ रुपए खर्च आता है तो नब्बे रुपए लगाएगा केंद्र, नब्बे रुपए कौन लगाएगा केंद्र, और दस रुपए लगाएगा दोस्तों राज्य। राज्य से कम बजट यहां पर मिलेगा, दस रुपए ही लगाएगा। कहां कहां, सिक्किम सहित पूरे पूर्वोत्तर राज्यों की बात यहां पर की जा रही है। इसके बाद यदि बात करें तो संघ राज्य क्षेत्रों के मामले में केंद्र शत प्रतिशत योगदान देगा। जो संघ राज्य क्षेत्र हैं, संघ शासित जो प्रदेश हैं दोस्तों, संघ राज्य क्षेत्र, संघ शासित जो प्रदेश हैं, वहां पर राज्यों को कुछ नहीं लगाना है, वहां पर शत प्रतिशत जो है वो कौन उपलब्ध कराएगा, केंद्र सरकार उपलब्ध कराएगा, ठीक है। तो ये वित्त पोषण होता है NRLM का, किसके तहत होता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखते हैं NRLM के समक्ष एजेंडा। NRLM के समक्ष एजेंडा क्या है? NRLM ने देश में 600 जिलों, 6000 ब्लॉकों, ढाई लाख गांव, ढाई लाख ग्राम पंचायतों, छह लाख गांवों, सात करोड़ बीपीएल परिवार को उनके स्वतः प्रबंधित एसएचजी, स्वतः प्रबंधित मतलब स्वयं, सेल्फ, सेल्फ से उसका प्रबंध किया जाता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्व सहायता समूह, उनके परिसंघों और आजीविका क्रियाकलापों में सहायता देकर उन्हें एकजुट करने का एजेंडा निर्धारित है। किसको? NRLM जो है वो देश में 600 जिलों, 6000 ब्लॉकों, ढाई लाख ग्राम पंचायतों, 6 लाख ग्रामों, 7 करोड़ बीपी, बीपीएल परिवारों को एसएचजी सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से क्या किया जाएगा, उनके सेल्फ हेल्प ग्रुप, उनके परिसंघों और आजीविका क्रियाकलापों के द्वारा सहायता देकर उन्हें एकजुट किया जाएगा। मतलब पूरे 7 करोड़ परिवार को एकजुट करने का एजेंडा, मुख्य विशेषता ये है किसकी, किसकी दोस्तों, NRLM की। ठीक है, तो ये NRLM की आज हमने पूरी विशेषताओं पर चर्चा कर ली है। ठीक है, इसके अलावा और भी विशेषता हैं जो पूछे जाने की संभावना बहुत ही कम है, तो उसको हम लोग नहीं देखेंगे दोस्तों। ये इनफ था, इसको ध्यान में रखिएगा। NRLM की ये पूरी विशेषताएं जो है वो यहाँ पर हमने देख ली है। ठीक है, तो ये आज का जो है दोस्तों सेकेंड पार्ट हम यहीं पर समाप्त करते हैं। इसका थर्ड पार्ट बहुत जल्द अपलोड कर दिया जाएगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो नीचे कमेंट जरूर करिएगा, लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर ADEO की ऑनलाइन कोर्स आप परचेस करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोर्स का लिंक वगैरह प्रोवाइड किया गया है, डेमो क्लास का लिंक है। इसके अलावा नीचे पट्टी में भी नंबर फ्लैश हो रहा होगा, तो वहां से भी आप कॉल करके कोर्स परचेस कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की कक्षा यहीं पर विराम करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।